स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Surat boy Krishna में। दोस्तों रेलवे से जुड़ी किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप Surat Boy Krishna चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में जानेंगे अगर आपने कोई भी कंपनी के IRCTC की agent id आपने परचेस की है तो फ्रेंड जब तक आप उसको एक्टिवेट नहीं करेंगे तब तक फ्रेंड आप उसमें टिकट नहीं बुक कर पाएंगे। जी हाँ फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में उसका पूरा प्रोसेस जानेंगे कि कैसे दोस्तों आईडी परचेस होने के बाद आप उसको एक्टिवेट करवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अनलिमिटेड टिकट बुक कर सकते हैं। अलग-अलग कंपनी के दोस्तों अलग-अलग कमीशन रहते हैं, वो दोस्तों आप आईडी परचेस किए होंगे तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा। तो फ्रेंड जब तक आप आईडी एक्टिवेट नहीं करेंगे तब तक आप टिकट नहीं बुक कर पाएंगे। स्पाइस मनी ही एक ऐसी कंपनी है जो IRCTC की सबसे सस्ती agent id प्रोवाइड की कर रही है और सबसे ज़्यादा लोग वही मतलब आईडी परचेस कर रहे हैं। तो फ्रेंड वो भी ये वीडियो देखे कैसे आईडी एक्टिवेट होती है, उसके बाद आईडी कैसे एक्टिवेट करते हैं, वो दोस्तों मैं पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड आईडी एक्टिवेट करने के लिए दोस्तों आपको दो मोबाइल नंबर की जरूरत पड़ेगी। एक तो ऐसी मोबाइल नंबर जिसमें आपका आधार, मतलब ऐसा मोबाइल नंबर जो आपके आधार से लिंक हो, और दूसरी मोबाइल नंबर दोस्तों जो आपने IRCTC के agent id जब आप परचेस करे थे उस समय आपने जो मोबाइल नंबर दिया हो, और दोस्तों जीमेल आईडी। ये तीन चीज़ की दोस्तों आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ये तीनों चीज़ अपने पास रखें और खासकर दोस्तों आधार कार्ड भी आप अपने पास ज़रूर रखें, क्योंकि आधार केवाईसी भी आपको इसमें करना रहता है। और चीज़ और फ्रेंड मैं एक चीज़ और आपको बता देता हूँ, जब आपकी आईडी दोस्तों आप मतलब आधार केवाईसी सक्सेसफुली कर देंगे, पासपोर्ट वगैरह चेंज कर देंगे, उसके दोस्तों 24 आवर्स बाद आपकी आईडी एक्टिवेट होगी। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। हमारे बहुत से यूजर परेशान हो जाएंगे, सर हम ये सब कर चुके लेकिन हमारी अभी भी आईडी चल नहीं रही है, एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो फ्रेंड इसके 24 आवर्स बाद, जैसे मान के चलो अभी शाम के 6 बज रहे हैं, तो कल के शाम के 6 बजे तक या उससे पहले पहले दोस्तों आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी और फिर दोस्तों आप अनलिमिटेड टिकट बुक कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों हम चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और फुल प्रोसेस इसका जानते हैं कैसे आईडी एक्टिवेट होती है एनी कंपनी।
तो फ्रेंड जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपकी जीमेल आईडी पे दोस्तों एक ऐसा मेल आएगा जिसमें दोस्तों यहाँ पे आपका यूजर आईडी दिया रहेगा। ये दोस्तों देख सकते हैं इस एरिया में आपका यूजर आईडी दिया जाएगा जो कि मैंने ब्लर कर दिया है। उसके बाद फ्रेंड आपको नीचे एक पासपोर्ट दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको देख सकते हैं नीचे मेंशन दिया हुआ है, to complete the registration process and activate your account please click on the link provide this email here. On clicking this link you will be promoted to enter the verification code receive by SMS on your number. तो फ्रेंड यहाँ नीचे आप देख सकते हैं एक आपको लिंक दिया जाएगा, उस लिंक पे आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड जो भी आप रजिस्टर मोबाइल नंबर रहेगा उस पर वेरिफिकेशन कोड भेजा गया, वो वेरिफिकेशन कोड डाल के आपको आगे का प्रोसेस करना है। दोस्तों चलो हम फटाफट करते हैं इस पर क्लिक। यहाँ पे फ्रेंड आपको एक्टिवेशन कोड डालना है। मैं दोस्तों यहाँ पे फटाफट अपना एक्टिवेशन कोड डाल के इसको दोस्तों एक्टिवेट कर देना हूँ। तो फ्रेंड मैं सिंपली अब इसको एक्टिवेट कर दे रहा हूँ। देख सकते हैं मैं एक्टिवेट कर दिया। दोस्तों आप ऊपर को एक ग्रीन कलर का देख सकते हैं दिख रहा होगा, उस पर ही आपको सिंपली टैप करना होगा। हमने उस पर दोस्तों टैप कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको यूजर आईडी, पासपोर्ट और कैप्चा डाल के सब पे एक्सेप्ट पे क्लिक करना होगा सिंपली। उसके बाद दोस्तों आप लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे को ऊपर देखेंगे कि आपको एक दिखेगा अपडेट प्रोफाइल ऑफ सब्जेक्ट, इस पे तो आधार बेस केवाईसी करना है। यहाँ पे फ्रेंड आपको Aadhaar number, first name, middle name और लास्ट नेम दोस्तों आपको फटाफट टाइप करना है। मैं दोस्तों इसको फटाफट टाइप कर ले रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको जनरेट ओटीपी पे टैप कर देना है। रजिस्टर मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी दोस्तों इंटर करने के बाद आपको वैलिडेट ओटीपी पे सिंपली टैप कर देना है। मैं दोस्तों यहाँ पे टैप कर दे रहा हूँ। उसके बाद फिर आपका आधार केवाईसी सक्सेसफुली दोस्तों हो जाएगा। उसके बाद फिर आप अलग वाले ऑप्शन पे जाएंगे, देखेंगे पासपोर्ट मैनेजमेंट ऑप्शन एक दिख रहा होगा, चेंज प्रोफाइल पासपोर्ट पे आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे फ्रेंड आपको पुराना पासपोर्ट डालना है, न्यू पासपोर्ट और कंफर्म पासपोर्ट करना है। दोस्तों नंबर और कैपिटल अक्षर ही रहेगा, कोई अलग से अक्षर आपको नहीं डालना है। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं सक्सेसफुली पासपोर्ट हो चुका है। तो इस तरह दोस्तों पूरा फुल प्रोसेस है इसका एक्टिवेट कर।